Hello students, today we will read about advertisement. तो इस सेक्शन डी में आता है फाइव मार्क्स का क्वेश्चन। तो एडवर्टीजमेंट्स होती क्या है? तो advertisement are prepared and published in print media और e media to buy and sell items. Advertise हम लोग टीवी वगैरह में भी देखते हैं कि कोई आइटम को सेल करने के लिए उसको बहुत ही बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है, उसका जो कॉन्सेप्ट है वो बाहर निकल कर आता है। तो हम कह सकते हैं कि ये आ, एक as a different kind of service to seek them. This content should be brief और word should be limited. However, the brief description of the products of service advertised, उसमें contact number, addressing must be there. The advertisement must be attractive and purposeful, और वो पर्पसफुल होनी चाहिए और अट्रैक्टिव होनी चाहिए। Advertisement are published in newspaper, magazines and can be displayed on billboards, TV, radio, internet etcetera. यहाँ पे इन सबको बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है। हियर अब हम यहाँ पे कुछ एक एग्जांपल करेंगे जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से हम इसको डेकोरेट करके इस तरह से हम एडवर्टीज़ बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, you own a gift shop, prepare a learning advertisement full details to in invite customers to buy gift from your shop. कि आप ने अगर कोई गिफ्ट की शॉप ओपन की है और उसमें एडवर्टीज़ देना है तो आप किस तरह से अट्रैक्ट बना सकते हो। अब यहाँ पे देखिए एक बॉक्स बना हुआ है जिसमें एड्रेस वगैरह सब लिखा है और जगह का नाम सब और क्या प्राइजेज़ हैं, तो यहाँ पे सब दिया गया है। तो इस तरह से कुछ और भी एडवर्टीज़ आ सकती है जिसका जैसे कोई बहुत ही पॉपुलर बुक है उसका वो करना है, उसके बाद कोई बहुत अच्छी जैसे फूड है या फिर कुछ और आइटम है, तो इस तरह से बॉक्स बनाकर अगर ऊपर कोई भी टाइटल दे दिया जाएगा तो आपको ज़रूरी नहीं कि एग्ज़ाम में यही आए, तो इस तरह से आपको एडवर्टीज़ है वो कंप्लीट करना है। जैसे कि पिक्चर में दिया गया है गिफ्ट रेट और फिर स्पेशल रेट्स दिए गए हैं, उसके बाद एड्रेस दिया गया है और कब वो शॉप ओपन होती है, कब क्लोज होती है, ये सब भी बताया जाता है। ठीक है, तो हमारा एडवर्टीज़मेंट हमें इस तरह से करना है। देखिए राइटिंग आर्टिकल्स क्या होता है। Article is a piece of writing written for large audience. The main motive behind writing an articles is that it should be published in either newspaper or magazine and journals so as make some difference to the world. और इसमें बहुत सारे टॉपिक्स इंटरनेट से लिए जाते हैं, राइटर के करंट टॉपिक से रिलेटेड करंट जो इश्यूज होते हैं उनको लिया जाता है आर्टिकल्स में।
अब आर्टिकल्स है वो articles provide information of the topics, it offer suggestions and piece of advice. Articles discuss various stories, persons, location, rising issue and technical development. अब इसका देखो किस तरह से फॉर्मेट, फॉर्मेट है उसको भी डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले इसमें आएगा हेडिंग टाइटल, ठीक है। उसके बाद मेन पार्ट आर्टिकल का दो और तीन पैराग्राफ में आना चाहिए। उसके बाद उसका conclusion, ending paragraph of the article with the, एक उसका जो एंडिंग है, कंक्लूजन है, वो अच्छा होना चाहिए। उसके बाद क्या क्या स्टेप होने चाहिए। जब while writing in articles always use proper grammar, spelling and proper punctuations. Use vocabulary skill, keep the introduction of the topic interesting and shortly, discuss the opinion and matter is an organized and descriptive manner. और काफ़ी बार हम कुछ कॉमन मिस्टेक कर जाते हैं आर्टिकल लिखते टाइम। देखो इसमें क्या होता है, नो यूज़ पैराग्राफ, पैराग्राफ नहीं बनाना है अलग अलग से पैराग्राफ, ये सीधा सडन कंटिन्यू ही जाएगा। और expressing personal views is fine but the author must never talk about himself and herself, ठीक है। इसमें अपने आप को इस तरह से एक्सपोज नहीं करना है, ही शी ऐसे कुछ भी। उसके बाद मेन बात ये है कि हेडिंग है वो article should be short, clear and informative. Heading है वो शॉर्ट और क्लियर होनी चाहिए। और write very lengthy articles, the title should be lengthy and clear, ये हमें नहीं करना है, लेंदी आर्टिकल्स ज़्यादा नहीं लिखने हैं। एंड उसके बाद टाइटल है उसको भी लेंदी नहीं करना है, क्लियर होना चाहिए, लेंदी नहीं होना चाहिए। और मेन बात यह है कि इसका जो इंट्रोडक्शन है और कंक्लूजन है ये बहुत अट्रैक्टिव होना चाहिए। और इस पैराग्राफ में introduction, middle one and conclusion ये एकदम मस्ट हैं। तो अभी एक एग्जाम्पल करेंगे जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से आर्टिकल्स लिखने हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है, India has been facing and fighting terrorism for the last twenty years. In fact terrorism has disreputed the peace and harmony of the country and created panic and insecurity in certain area states. Write an article on terrorism, a curse of humanity. तो अब देखिए टाइटल तो इसका यही बन गया, terrorism a curse of humanity. तो इस तरह से आपको क्वेश्चन दिया गया होगा और आपको पैराग्राफ चेंज करके स्टार्टिंग में एक पैराग्राफ चेंज करके फिर लिखना है। काफ़ी बच्चे पैराग्राफ चेंज नहीं करते। Terrorism is the biggest threat that the world face today. Modern terrorism thrives on its ability to hit where its burst the most. The aim of the terrorist is so create fear, anxiety, panic and disturbance in the minds of the common people. They believe in destructions and death and create lawless. At present, innocent citizens are becoming the victims of terror and violence. कि टेररिज्म है वो हमारे लिए एक कर्स है, मानवता के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए एक अभिशाप है। और जो ये मॉडर्न टाइम है यहाँ पे टेररिज्म है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इससे लोगों में डर और चिंता का भाव देखा जाता है और लोग इससे बहुत ज़्यादा डेथ भी हो रही हैं और लोग हैं वो कानून का विरोध कर रहे हैं। जो टेररिज्म है वो कानून को ऐसा क्रिएट कर रहे हैं, लोलेसनेस उसमें ला रहे हैं और बहुत ज़्यादा हिंसा का डर है। Helpless citizens are used as pawns and ransom for exerting pressures on government. Sometimes governments to feel helpless and yield to their unlawful and exorbitant demands for money, material and release the fellow terrorism terrorists as the authority uh, bow to demand, demand of terrorist citizens lose faith in government. Terrorists attacked the Twin Towers in America on September 11, 2001, killing thousands of persons. The state of Jammu and Kashmir has been infected by terrorists. Even the Indian Parliament was the target of attack on 13 December 2001. The latest was the Mumbai attack on the Taj Hotel on 26 November 2008. The government should enact strict law to combat the evil against humanity. तो देखिए यहाँ पे किसी एक पर्सन का जिक्र बिल्कुल भी नहीं हुआ है, किसी ने अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर किया हो तो, और लास्ट में कुछ भी इसको आर्टिकल ख़त्म करती कुछ भी नहीं लिखना है। और बताया गया है कि किस तरह से टेरर टेररिज्म है वो फैल रहा है और ये जो भी अटैक हुए हैं उनके बारे में बातें की है। तो इस तरह से हमें इसको करना है और हमारा जो ये सेक्शन है ये कंप्लीट होता है। आपको ये नोटबुक में लिखना है और जो ओरली मैंने बोला है उसको भी समझना है। Okay students, thank you.